Hello guys, this is Mohit Airwar और आज का अपना टॉपिक है synthesis of thyroid hormone. देखिए, इसके पहले मैंने आपको बता दिया था thyroid hormone के फंक्शन क्या क्या होते हैं। अपन देख लेते हैं thyroid hormone किस तरह से फॉर्म होता है, ठीक है, क्या क्या रिक्वायरमेंट होते हैं और कहाँ पे बनता है ये। तो synthesis of thyroid hormone take place in follicular cavity of thyroid gland. Follicular cavity क्या होती है, तो ये वाला डायग्राम में देख सकते हैं आप, ये जो दिख रही हैं ये हो गई अपन की फॉलिकुलर सेल्स, ठीक है। अपन को इसका डायग्राम बहुत अच्छे से देखना है क्योंकि ये वाला एनाट में भी आता है, एनाट में इसका माइक्रोस्कोपिक डायग्राम देखा जाएगा आपको, तो उसमें फॉलिकुलर सेल्स ही पहचानी जा पहचाननी होती हैं। तो फॉलिकुलर सेल्स हैं ये, फॉलिकुलर सेल्स, फॉलिकुलर सेल्स जब कुछ फॉर्म करती हैं एक सब्सटेंस जिसको बोलते हैं अपन थायरोग्लोबुलिन। थायरोग्लोबुलिन को कहाँ पे, इस बीच में ये ल्यूमेन है, इसमें सिक्रीट कर देती हैं, ठीक है। ये क्या है अपन का फॉलिकल, तो फॉलिकल में थायरोग्लोबुलिन को सिक्रीट कर देते हैं ये। अब इसका क्या इंपॉर्टेंस होता है वो यहाँ से देखेंगे अपन। तो synthesis of thyroid hormone take place in follicular cavity. एक चीज़ पता चल गई, फॉलिकुलर कैविटी में बनना है। फॉलिकुलर सेल्स के बीच में क्या थी, फॉलिकुलर कैविटी, ठीक है। ये पूरा फॉलिकल है, सॉरी यहाँ पे मैंने थोड़ा गलत बता दिया था, ये पूरा फॉलिकल है, फॉलिकल में क्या है, फॉलिकुलर सेल्स, और ये क्या अपन की फॉलिकुलर कैविटी। तीन चीज़ें पता चल गई ना। अब देखते हैं अपन, iodine and tyrosine are essential for formation of thyroid hormone. Iodine और क्या की जरूरत पड़ रही है, टायरोसिन की, ठीक है। दो सब्सटेंस का नाम याद रखना है, आयोडीन का और टायरोसिन का। स्टेजेस देखते हैं, सिक्स स्टेज आएंगी। देखो सबसे पहले अपन को करना क्या है, ये सेल्स हैं फॉलिकुलर, जो ये था अपन का फॉलिकल, उसमें ये थी अपन की सेल्स, ठीक है, कौन सी, फॉलिकुलर सेल्स, ये थी फॉलिकुलर अपन की कैविटी। अब इधर से एक सब्सटेंस बनेगा जिसको बोलते हैं अपन थायरोग्लोबुलिन। तो सबसे पहले सब्सटेंस ले आए, एक मीडियम टाइप का है, ये मीडियम आ गया है। अब इसमें क्या करेगा, दूसरा पार्ट ये रहेगा कि अपन को चाहिए आयोडीन। तो आयोडीन ये है अपन की ब्लड वेसल्स, तो ब्लड वेसल में यहाँ से अपन को आयोडाइड, आयोडाइड फॉर्म में रहेगा। ये कैसा रहेगा, आयोडाइड फॉर्म में। तो पहले इसको पकड़ना पड़ेगा, इसको पकड़ो, फॉलिकुलर सेल में लाओ, फॉलिकुलर सेल के बाद इसको फॉलिकुलर कैविटी में लाओ और फिर वहाँ पर क्या के साथ, टायरोसिन के साथ फ्यूज़ कर दो। कितने स्टेप आ रहे हैं इस वाले डायग्राम में आपको दिख रहा होगा। सबसे पहले आयोडीन को पकड़ा, कहाँ से, प्लाज्मा मतलब ब्लड बेस, ब्लड से, ठीक है। उसको लाया कहाँ पे, फॉलिकुलर सेल्स में, फॉलिकुलर सेल्स में आयोडाइड फॉर्म में, फिर उसको आयोडीन में बदला, आयोडीन में बदलने के बाद फिर अपन थायरोग्लोबुलिन में लाएंगे और उसके साथ टायरोसिन के साथ फ्यूज़ कर देंगे। तो ये स्टेप इन्वॉल्व होने वाले हैं। सबसे पहले देख रहे हैं अपन थायरोग्लोबुलिन स्टेज, या किस तरह से इसका सिंथेसिस होता है। तो जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है या Golgi apparatus, follicular cells of thyroid gland synthesize thyroglobulin. देखिए ये प्रोटीन नेचर का है तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में बन रहा है।
Thyroglobulin molecule is a glycoprotein, glycoprotein है, ठीक है। After synthesis thyroglobulin is stored in follicle cavity, follicle नहीं फॉलिकल, कहाँ पे स्टोर हो जाएगा? फॉलिकुलर कैविटी में, ठीक है। फिर दूसरे नंबर पर हमको क्या करना है, ठीक है, एक सब्सटेंस तो अपन ने रख दिया, लेकिन अब किसके लिए किया है वो सब्सटेंस, तो आयोडीन के लिए। तो आयोडीन के अपन ट्रैपिंग करेंगे, मतलब उसको ब्लड वेसल से खींच के लाएंगे कि चल भाई तेरा अब काम है। Iodine is actively transported from blood into follicular cell against electrochemical gradient, ठीक है, किसके through? Sodium iodide symport pump, मतलब सोडियम के साथ साथ आयोडीन भी आ जाएगा। अब ऑक्सीडेशन करना है आयोडीन का, किसमें? आयोडाइड में, मतलब आयोडाइड आयन है जो ये वाला, इसको अपन क्या क्या में बदलेंगे? आयोडीन में, क्योंकि यही फॉर्म है जो कहाँ पे जा पाएगा? फॉलिकुलर कैविटी में जा पाएगा, इसी फॉर्म में जा पाता है आयोडीन, ठीक है। तो अपन पहले ऑक्सीडेशन करेंगे। Iodide must be oxidise and transported from follicular cells into follicular cavity. तो पहले इसको ऑक्सीडाइज किया जाता है, फिर इसको फॉलिकुलर कैविटी में भेजा जाता है। Oxidation of iodine in the presence of thyroid peroxidase, किस एंजाइम में किया जा रहा है? थायराइड पेरोक्सीडेज के प्रेजेंस में किया जा रहा है, ठीक है। It is required because of only iodine reactivity tyrosine in presence of thyroid peroxidase. तो ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि केवल आयोडीन जो मॉलिक्यूल है ना अपन का, ये आयोडीन ही रिएक्ट कर सकता है किसके साथ? टायरोसिन से, ना कि आयोडाइड आयन, ठीक है। तो आयोडीन ही रिएक्ट कर सकता है, तो इस वजह से अपन क्या है इसका ऑक्सीडेशन किया। अब ट्रांसपोर्ट करेंगे आयोडीन का इनटू फॉलिकुलर कैविटी। तो from follicular cells iodine is transported into follicular cavity by iodine chloride pump, जिसको क्या बोलते हैं अपन लोग? पेंड्रिन बोलते हैं। सॉरी, एक बार ये हार्मोन देख लेना, ये थायराइड पेरोक्सीडेज नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा अपन का आयोडीनेज, ये आएगा आयोडीनेज। तो आयोडीनेज की प्रेजेंस में आयोडीन जो है वो टायरोसिन के साथ रिएक्ट करता है, ठीक है। ट्रांसपोर्ट हो गया अपन का आयोडीन का पेंड्रिन के थ्रू। अब आयोडीनेशन करना है टायरोसिन का, तो combination of iodine with tyrosine is known as iodination. It take place in thyroglobulin, जो कि कहाँ पे होता है? थायरोग्लोबुलिन में होता है, ठीक है। It is this process this process is called organification of thyroglobulin. Organification का सीधा मतलब है कि आयोडीन को थायरोग्लोबुलिन के अंदर लाना, ठीक है। एक्सेलरेटेड बाय एंजाइम आयोडीनेज, जो क्या के थ्रू होता है? आयोडीनेज, क्योंकि आयोडीन का टायरोसिन से कॉम्बिनेशन किसके थ्रू हो रहा है? आयोडीनेज, ठीक है। Tyrosine is iodise first into monoiodotyrosine, तो पहले ये मोनोआयोडोटायरोसिन में बदलेगा, फिर डाइआयोडोटायरोसिन बना लेगा, तो मोनो मोनो मिलकर डाइआयोडोटायरोसिन बना लेंगे। तो ये होती है अपन की कपलिंग रिएक्शन में। तो टायरोसिन पहले आयोडीन से रिएक्ट करके क्या बना रहा है? मोनोआयोडोटायरोसिन, ठीक है। मोनोआयोडोटायरोसिन आयोडीन के साथ रिएक्ट करके डाईआयोडोटायरोसिन बना रहा है। ये सीक्वेंस देखना, पहले किसको लिखा जा रहा है और बाद में किसको लिखा जा रहा है। अब डाईआयोडोटायरोसिन और मोनोआयोडोटायरोसिन क्या बना रहा है? ट्राई आयोडोथायरोनिन, टी थ्री, ये एक्टिव एंजाइम है। और डाईआयोडोटायरोसिन और डाईआयोडोटायरोसिन क्या बना रहा है? टेट्रा आयोडोथायरोनिन, या फिर इसी को बोलते हैं अपन लोग थायरोक्सिन हार्मोन, ठीक है। इसकी क्वांटिटी ज़्यादा रहती है लेकिन फंक्शनल कौन रहता है ज़्यादा अच्छा? T three.
अब इसका उल्टा भी हो सकता है, तो इससे क्या होता है, रिवर्स बन जाता है, तो रिवर्स टी थ्री भी बन जाता है। वो अपन को जानने की ज़रूरत नहीं है, मैंने बायो के लिए बता दिया है कि इसका रिवर्स भी हो जाता है। तो इसलिए ये सीक्वेंस का ध्यान रखना है किस तरह से लिखा गया है। अब जो बन गया है तो उसको स्टोर भी करना है। तो after synthesis the thyroid hormone remain in the form of vesicle within thyroglobulin in are stored for a long period. लगभग तीन महीने या चार महीने तक स्टोर रहता है। मतलब अगर अपन को कमी हो गई है thyroid hormone की तो लगभग तीन से चार महीने तो सिम्टम्स ही नहीं आएंगे, क्योंकि जो स्टोर्ड है वो यूज हो जाएगा, है। तो एक बार इस वाले में देख लेते हैं। प्लाज्मा वाले से अपन ने क्या सबसे पहले आयोडाइड फॉर्म लिया, आयोडाइड आया फॉलिकुलर सेल में, उसका ऑक्सीडेशन किया आयोडीन पेरोक्सीडेज के प्रेजेंस में, आयोडीन बना, ठीक है। अब आयोडीन मॉलिक्यूल कहाँ पे अपन थायरोग्लोबुलिन में लाएंगे, in the presence of iodine is tyrosine के साथ रिएक्ट करेगा और क्या बनाएगा, मोनोआयोडोटायरोसिन। फिर मोनोआयोडोटायरोसिन डाइआयोडोटायरोसिन में कन्वर्ट हो जाएगा, मोनो मोनोआयोडोटायरोसिन के साथ मिलके, ठीक है। अब डाइआयोडोटायरोसिन मोनोआयोडोटायरोसिन के साथ मिलेगा तो क्या बनेगा अपन का टी थ्री, और डाइआयोडो डाइआयोडो मिलेगा तो क्या बनेगा अपन का टेट्रा। तो ये आ जाएंगे अपन के ब्लड में, ठीक है। तो ये रहा thyroid hormone का synthesis. Thank you guys, please like share and subscribe the channel.